दोस्तों जैसे कि मैं कहता हूं कि लर्निंग की देखिएगा कोई भी लिमिटेशन नहीं होती, कोई भी पावर देखिएगा लर्निंग को बीट नहीं कर सकती। तो यही चीज़ आपको लर्न करनी है कि आप कितने कम ट्रेड में कितना अच्छा प्रॉफिट बनाते हैं, कितने कम ट्रेड में। ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है, ट्रेडिंग का सबसे बड़ा नियम है। और आज भी आप देखेंगे सिंपल एक चार्ट मैंने दिया था टेलीग्राम पे दस बज के चौदह मिनट पे, जब मार्केट ओवरबॉट था। आप देखेंगे मैंने 30 मिनट का टाइम फ्रेम दिया था कि 30 मिनट में ऐसा होगा, और then after that देखिएगा केवल 6 मिनट में, अगर आप देखेंगे 6 मिनट में मार्केट डाउन ट्रेंड में चला गया था 150 पॉइंट। तो अगर आप मिस नहीं करना चाहते हैं ऐसे चार्ट, ऐसे पर्टिकुलर देखिएगा फ्यूचर एंड ऑप्शन के प्राइस एक्शन, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन करिए, 15 दिन सीखिए और फिर आप प्रॉफिटेबल ट्रेड देखिएगा समझने लग जाएंगे। अब एक बहुत बड़ा चेंज आया है, इसलिए मैंने पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करी है। और ताइवान के बाजार में कितनी बड़ी गिरावट आ रही है, ये एक सिग्नल है वहां की कंपनीज को, वहां के पर्टिकुलर देखिएगा गवर्नमेंट्स को, और आपको भी कि लाइक देखिएगा जब भी किसी पर्टिकुलर मार्केट में या फिर देखिएगा किसी भी पर्टिकुलर कंट्री में कोई अनसर्टेनिटी हो रही होती है जो भी डिस्क्लोज नहीं हुई है, तो उसका सिग्नल मिलने लगता है कैपिटल मार्केट पे। तो अगर आप देखेंगे तो अभी आपको पता है कि जल्दी में, पहले मैं सोर्स बता देता हूं कहां का है, the guardian देखिएगा, आप जाके वहां पे आर्टिकल पढ़ सकते हैं कि अभी रिसेंटली देखिएगा पावर में आए हैं जिनपिंग जी, और आपको पता है अब एक तरीके से जो पावर में आए हैं वो, तो अब उनको जो पर्टिकुलर बची कुची पावर भी बची थी, यानी कि अब जो इस बार वो जो उनका टर्म आया है, जो 10 साल से पहले से प्रेसिडेंट थे, अब जो टर्म आया है तो उनमें जो बची कुची पावर भी थी वो भी उनके पास आ गई है, जिससे बहुत बड़ा रिस्क आ चुका है। अब मैं आपको बताऊंगा, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये उनकी पार्टी के लोग कह रहे हैं। और यहाँ पे जो रिस्क है वो ताइवान इन्वेजन का है, क्योंकि ये अभी तक अगर आप देखेंगे जिनपिंग जी बहुत अपने हार्श डिसीजन के लिए जाने जाते हैं। जीरो कोविड पॉलिसी अगर आप हाईएस्ट पॉपुलेटेड कंट्री में लगाते हो, जहां पे जनता की अर्निंग कैपेसिटी भी बहुत डाउन है और बहुत टाइम तक आप जीरो कोविड पॉलिसी लगाते हो, तो आप समझ लीजिए आप कितने हार्श डिसीजन ले रहे हो। तो यहां पे अगर आप देखेंगे, Jinping's party purge prompts fear of greater Taiwan invasion risk, यानी कि उनकी खुद की पार्टी ने कहा है कि अब जो ताइवान का इन्वेजन का रिस्क है वो थोड़ा सा बढ़ गया है। अब ऐसा क्यों कहा गया है? क्योंकि यहां पे जो पावर्स हैं, जो पावर हैं वो अब यहां पे और भी ज्यादा बढ़ गई हैं। तो देखिएगा उन्होंने एक वर्ड भी यूटिलाइज करा है कि observers wonder whether there is anyone left in the CCP to stop Chinese president, यानी कि क्या कोई पार्टी में ऐसा रह गया है जो अब मौजूदा कंडीशन में जिनपिंग जी के पर्टिकुलर डिसीजन को रोक सकता है। तो ये चीज बहुत बड़ी है। जब आप पूरी तरीके से कमान आपके हाथ में होती है तो डिसीजन आपके पास होता है, जैसे पुतिन साहब के पास था और पुतिन साहब ने एक्शन भी ले लिया। तो अगर आप देखेंगे हो सकता है जिनपिंग जी वेट कर रहे हो कि इलेक्शन हो जाए फिर से मैं, मैं रीलोकेट हो जाऊं और then after that मैं बड़ा डिसीजन लूंगा, इसीलिए वो वेट कर रहे हो। तो अगर आप देखेंगे the political rivals and elevation of the loyalties to top rank of the Chinese Communist Party has raised fear, यानी कि देखिएगा जो टॉप रैंक्स हैं ये पर्टिकुलर पार्टी उन्हीं की है जिनका देखिएगा प्रेसिडेंट इस समय चाइना में है, उन्होंने ही वहां से फियर बताया है is now unfettered and unquestionable power, यानी कि अगर देखिएगा अब जिनपिंग जी से कोई भी क्वेश्चन नहीं कर सकता, कोई भी देखिएगा डिसीजन पे अपोज नहीं कर सकता, क्योंकि पूरी तरीके से जो पावर है उनके पास आ चुकी है। तो यहाँ पे risk of an attack on Taiwan देखिएगा उनकी पार्टी के लोग ही कह रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं। और अभी यूएस ने भी बताया था कि एज सुन एज पॉसिबल, यानी कि यहाँ पे कुछ ना कुछ चाइना ताइवान के बीच में होने वाला है। तो अगर आप देखेंगे Beijing has pledged to annex Taiwan under a disputed claim that it is Chinese province. In a recent year has increased its military activity, other forms of harassment and coercion. तो आप समझ सकते हैं कि कभी भी चाइना ने माना ही नहीं है कि ताइवान एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, वो कहते हैं ये इनका ये एक पर्टिकुलर पार्ट है। तो आप समझ सकते हैं कि ये पर्टिकुलर यहाँ पे जो फिगर्स आ रहे हैं, जो फियर आ रहा है, वो कभी भी देखिएगा, आ, इम्पैक्ट कर सकता है। आगे अगर आप देखेंगे कि अभी रीअपॉइंटमेंट हुआ है, यानी कि अगर आप देखेंगे ये अभी रीअपॉइंटमेंट हुआ है, उसके बाद इनकी पावर में इंक्रीमेंट किया गया है। और ताइवान ने भी देखिएगा आज का जो अपडेट है, ताइवान ने भी देखिएगा अपने एनर्जी के इन्वेंट्रीज को देखिएगा, अ, तेज कर दिया है, इन्वेंट्री स्टोरिंग शुरू कर दी है चाइना के थ्रेट से। तो आप यहाँ पे ये भी देख सकते हैं, रूटर्स पे अपडेट है, Taiwan is working to increase energy inventories in move to boost the island resilience in the event of crisis. तो आप समझ सकते हैं कोई भी पर्टिकुलर कंट्री देखिएगा ये एनर्जी के रिसोर्सेस, इन्वेंट्री, खाना, ये सब चीजें देखिएगा स्टोर करना कब शुरू करता है, जब उन्हें कहीं ना कहीं डर आता है। तो अगर आप देखेंगे deputy economy minister said a Chinese step up military pressure to try force Taiwan to accept Chinese rule. तो आप समझ सकते हैं ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये ताइवान के देखिएगा मिनिस्टर कह रहे हैं। तो इसीलिए ताइवान प्रिपेयर्ड हो रहा है अपनी तरफ से। तो ये फियर थोड़ा सा बढ़ रहा है। और अगर आप देखेंगे इस पर्टिकुलर फियर के बाद, यानी कि जो ताइवान का मार्केट है वो आज भी यहाँ पे गिरावट पे है।
आज भी इसमें अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है और पिछले पांच दिनों में कहेंगे तो तीन परसेंट से ज्यादा बाजार गिर चुका है। ये कॉर्पोरेट अर्निंग के हिसाब से, कैपिटल मार्केट के हिसाब से अगर आप देखें तो ये बड़ी गिरावटें हैं। और अगर आप पिछले देखिएगा छह महीने से जब से ये फियर आया है तब से तेईस परसेंट बाजार गिर चुका है, यानी कि इस साल में छह महीने केवल निगेटिव रिटर्न ही दे रहा है। तो आप समझ सकते हैं कंपनीज को, कॉर्पोरेट्स को देखिएगा पहले थोड़ा सा इंडिकेशन होने लगता है इन्वेस्टर्स को, तो वो चीज देखिएगा अच्छी नहीं है। अगर ताइवान का बाजार इसी तरीके से गिरता रहेगा तो थोड़ी सी अनसर्टेनिटी का इंडिकेशन है और ये हमारे मार्केट पे भी कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुकिंग का एक इंडिकेशन दे रहा है आने वाले हफ्तों में। तो फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.